हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my channel. मैं हूं सबिता और आप देख रहे हैं SABITA'S CREATIVITY AND LIFESTYLE। मैं आई हूं दोस्तों गवर्नमेंट नर्सरी, जो गवर्नमेंट नर्सरी एकाम्र कानन के पास है। धीरे धीरे दोस्तों ये नर्सरी बहुत चेंज हो गया है और बहुत अच्छा लगता है आजकल जाने के लिए। पहले पाँच छः साल पहले तो दोस्तों बहुत अलग था, कुछ भी नहीं था, लेकिन अभी आप आएंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। देखिए अभी तो और नया चेंज हो गया है। देखिए एक बड़ा सा हॉल रेडी किया गया है ऑफिस रूम के लिए और ऑफिस में बहुत सारे स्टैंड लगाकर प्लांट से सजाया गया है। बहुत अच्छा लगता है। एसी भी लगा है, गर्म भी नहीं लगता है ये रूम में। जब भी आप बिलिंग फिलिंग करते हैं तो अच्छा लगता है। सारे स्टैंड में देखिए दोस्तों सिरामिक पॉट में इंडोर प्लांट्स को सब डेकोरेट किया गया है और सारे प्लांट्स कितना हेल्दी है और ग्रीन है और कलरफुल है। देखिए और गवर्नमेंट नर्सरी का फ्रंट भी पूरा चेंज हो गया है। देखिए नाम भी अलग हो गया है। बड़ा सा एक गेट है, फिर सामने में प्लांट्स, लॉन और हैंगिंग बास्केट सब सजाया गया है। फिर भीतर आप एंट्री कर सकते हैं। पहले तो दोस्तों एक छोटा सा ऑफिस था, अभी पूरा बड़ा सा हो गया है और बहुत अच्छा भी लग रहा है आजकल आने के लिए गवर्नमेंट नर्सरी। और भीतर एंट्री करते ही देखिए दोस्तों लोग काम कर रहे हैं। बड़ा सा नर्सरी है, यहाँ आपको फ्रूट्स प्लांट्स मिल जाएगा, एग्जोटिक प्लांट्स मिल जाएगा, indoor, outdoor, hedge plant, flowering plants, herb plants, medicinal plants, आपको जो भी प्लांट्स चाहिए यहाँ आपको मिल जाएगा। इसीलिए मैं हमेशा ये गवर्नमेंट नर्सरी को आती हूँ। और देखिए कितना सुंदर से डेकोरेट किया गया है। प्राइवेट नर्सरी से दोस्तों यहाँ सस्ते में भी प्लांट्स मिल जाता है। अगर आप आना चाहते हैं तो गवर्नमेंट नर्सरी से आके प्लांट्स लेके आप गार्डन शुरू कर सकते हैं, आपको सस्ता मिलेगा। और एक साइड में देखिए बड़ा सा एक पेड़ है, पेड़ के नीचे सारे इंडोर प्लांट्स को कैसे डेकोरेट किया गया है बहुत सुंदर तरीके से। और देखिए बोगनविला का टोपियारी सब एक लाइन पे रखा गया है। मैंने इस बार दोस्तों कौन-कौन सा प्लांट्स यहाँ से लिया है, चलिए मैं दिखाती हूँ। जो प्लांट्स भी दोस्तों मैंने लिया है टोपियारी बनाने के लिए, और आगे आगे आपको बहुत सुंदर सुंदर टोपियारी बनाने का आइडिया आपको देखा, देखने को मिलेगा। क्या क्या प्लांट्स दोस्तों मैंने लिया है, चलिए मैं दिखाती हूँ। ये है दो फाइकस लिया है, देखिए ये एक प्लांट्स को दोस्तों हंड्रेड रुपीज़।
ये फाइकस का नाम है दोस्तों फाइकस बेंजामिन। फाइकस का बहुत वैरायटी आता है, लेकिन ये एक बहुत सुंदर वैरायटी, इसमें बहुत सारे सुंदर सुंदर टोपियारी बनता है। ये प्लांट्स का नाम है दोस्तों मालपीजिया। इसको ये प्लांट से हेज भी बनता है, बॉर्डर बनता है और टोपियारी भी बनता है। ये प्लांट्स बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है और इसका छोटे-छोटे लीव्स देखिए, जिन जो प्लांट्स का छोटे-छोटे लीव्स होता है और तेज़ी से ग्रोथ करता है वो प्लांट्स से टोपियारी और बॉर्डर गार्डन में अच्छा लगता है। इसीलिए मैं ये प्लांट्स देखिए दोस्तों, मैं पांच प्लांट्स लाई हूँ और एक प्लांट्स को सिक्सटी रुपीज़। ये प्लांट्स का नाम है दोस्तों मधुकामिनी। मधुकामिनी भी बहुत सारे वैरायटी में आता है। मधुकामिनी में वाइट कलर का बहुत सुंदर फूल खिलता है और इसमें खुशबू भी आता है। इसमें भी ये प्लांट से भी आप टोपियारी बना सकते हैं और हेज की तरह भी इसको यूज कर सकते हैं गार्डन में। ये, ये है रात की रानी। ये रात में खिलता है दोस्तों और बहुत खुशबू आता है। ये मिला है फोर्टी रुपीज़ में। ये प्लांट्स का नाम है दोस्तों दुरंता। इसको हेज की तरह लगाया जाता है और टोपियारी भी बनाया जाता है। बहुत अच्छा प्लांट्स है। ये भी तेज़ी से ग्रोथ करता है। समर सीजन में और बारिश के सीजन में इसको लगाने से ये प्लांट्स तेज़ी से ग्रोथ करता है और आप अच्छे से टोपियारी भी बना सकते हैं और बॉर्डर भी गार्डन में दे सकते हैं। ये प्लांट्स एक प्लांट्स को ट्वेंटी रुपीज़ दोस्तों। और ये परचुला का ये हाइब्रिड वैरायटी का है, ये भी एक प्लांट्स को ट्वेंटी रुपीज़। ये एक बोरा वर्मी कंपोस्ट लाया है गवर्नमेंट नर्सरी से। मैं गवर्नमेंट नर्सरी का हमेशा यूज करती हूँ वर्मी कंपोस्ट। देखिए ऐसे हूँ मैं जब भी जाती हूँ दोस्तों एक बोरा ही लाती हूँ, क्यों मेरे बहुत सारे प्लांट्स हैं, इसीलिए बहुत सारा वर्मी कंपोस्ट चाहिए। मेरे पास रहने से मैं यूज कर सकती हूँ, बार-बार तो नहीं जा सकती, इसीलिए मैं एक साथ ही ले आती हूँ। और एक बोरा में ट्वेंटी पैकेट्स रहता है। आप लूज भी ले सकते हैं, एक पैकेट को ट्वेंटी रुपीज़। अगर दोस्तों आप टोपियारी में इंटरेस्ट रखते हैं तो ये प्लांट सब आप अभी खरीद कर टोपियारी बना सकते हैं। और ये समर सीजन बेस्ट पीरियड है ये प्लांट से टोपियारी बनाना।